आज हमें महासागर विज्ञान में एक महत्वपूर्ण टॉपिक पे चर्चा करनी है, महासागरीय निक्षेप। महासागरीय निक्षेप या Oceanic deposit. महासागरीय निक्षेप जो कि महासागरों में लगभग 500 मीटर मोटा, मोटी एक परत के रूप में पाई जाती है। ये आज का निक्षेप नहीं है और ना ही सौ, दो सौ, हज़ार वर्षों का है, बल्कि जब से महासागर बने हैं, महासागरीय की शुरुआत से ही इनकी उत्पत्ति जब से हुई है तब से ये महासागर में पाए जाते हैं, इकट्ठा हो रहे हैं, लगातार इकट्ठा हो रहे हैं। इनके अध्ययन से हमें ये पता चलता है कि महासागरीय निक्षेप का जमाव कब से हो रहा है और ये निक्षेप विशेषकर किस भाग से आए हैं, पृथ्वी के स्थल मंडल से हैं या जल मंडल से हैं या फिर वायुमंडल से हैं, हमें इनका भी अध्ययन यहाँ से पता चलता है। इसके बाद में सबसे महत्वपूर्ण बात तो ये है कि महासागरीय निक्षेप महासागरों की उम्र भी बताते हैं। कहते हैं जब शुरुआती महासागर, प्रशांत महासागर जो कि विश्व का पहला और सबसे पुराना महासागर है, जो पैंतालीसवा का हिस्सा माना जाता है, उस समय से इन निक्षेपों का जो अध्ययन है ये बताता है कि ये निक्षेप महासागरों में कितने पुराने हैं और कब से यहाँ पे जमा हो रहे हैं। महत्वपूर्ण इस उद्देश्य से भी हो जाता है कि ये निक्षेप, इन निक्षेपों का अध्ययन हमारे लिए आज के समय में विभिन्न प्रकार के संसाधन के रूप में इनका इस्तेमाल हम कर रहे हैं। जैसे पॉलीमेटेलिक नोडुल्स है, ये भी महासागरों का निक्षेप ही है। महासागर हमारे लिए कार्बन डाइऑक्साइड जो कि एटमॉस्फेरिक एक गैस है और ख़तरनाक भी है, इनका भी स्टोरेज है। इस तरीके से देखा जाए तो महासागर का निक्षेप के बारे में अध्ययन करना हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है और इसी वजह से आपके सिलेबस में आयोग ने इसको शामिल किया है कि जो महासागरों में जो डिपॉजिट हो रहा है, पदार्थों का डिपोजिशन हो रहा है, उसकी क्या उपयोगिता हो सकती है, वो कौन-कौन से पदार्थ होंगे, कहाँ से आए होंगे, स्थल से हैं या फिर जलमंडल के ही हैं। ये वैसे ही काम करते हैं जैसे आपके लिए आप बैंक में डिपॉजिट रखते हैं, जो आपकी ज़रूरत के हिसाब से ज़रूरतों को पूरा करता है। ऐसे संसाधनों को भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो महासागरीय निक्षेप में सिर्फ निक्षेप का मतलब होता है कि ऐसा पदार्थ जिसकी उपयोगिता ना हो और वो बेकार सा हो गया हो, वेस्ट मटेरियल हो। सामान्यतः निक्षेप को इन अर्थों में लिया जाता है। लेकिन यहाँ महासागरों में जो पदार्थ जमा हुए हैं वो वेस्ट मटेरियल नहीं है, बल्कि वो आपके लिए, मानव जीवन के लिए एक संसाधन के रूप में कार्य करते हैं। जैसे इनके निक्षेप से ही पेट्रोलियम, गैसेज, खनिज पदार्थों के तो इन सब पदार्थ हमको कहाँ मिलते हैं? महासागर के तली में निक्षेप के रूप में या डिपॉजिट के रूप में जो जमा हुए हैं वहाँ से हमें प्राप्त होते हैं। ठीक है, तो महासागरीय निक्षेप क्या होता है? दरअसल महासागरों में जो जैविक सभी प्रकार के वही निक्षेप है, अगर कोई पदार्थ जमा हुआ है तो वो दो तरीके का हो सकता है, या तो वो जैविक पदार्थों से बना है या तो अजैविक पदार्थों से बना है। तो जैविक और अजैविक निक्षेप जो महासागर के तली में, नितल में या मग्न तट पे या मग्न ढाल या मैदान में, जहाँ भी जो महासागर का नितल है, जो नीचे का हिस्सा है, वहाँ पे जो जमा होते हैं वो महासागरीय निक्षेप कहलाते हैं। तो इसकी छोटी सी परिभाषा आप जानते रहें, सभी जैविक अजैविक पदार्थ जो जो महासागर के तली या नितल में प्राप्त होते हैं क्या कहलाते हैं? महासागरीय निक्षेप कहलाते हैं। अब इन निक्षेपों का परत दर परत जमाव होता रहता है। अब इनका अध्ययन करने के लिए हम क्या करते हैं, किसका, किस मशीनरी का इस्तेमाल करते हैं? वहाँ से खुदाई तो करेंगे नहीं जा करके महासागरों के तली पे। महासागरों का जो तली है, सपोज that ये महासागर हैं, तो इसका जो तली है वो ये है। अब यहाँ पे अगर कोई डिपोजिशन हुआ है, किसी पदार्थ का जमाव हुआ है, तो वो परत दर परत के रूप में जमा हुआ है, जिसका हम अध्ययन करेंगे। लेकिन कैसे कर पाएंगे? यहाँ पे फावड़ा लेकर खुदाई तो नहीं हो सकती है। हम्म? यहाँ पे कोर सैंपलर का इस्तेमाल किया जाता है। एक मशीनरी कोर सैंपलर होती है, उससे क्या करते हैं, इन महासागरों में वो बोरवेल जैसे होता है कुछ, उसको उस ऐसे सीधा अंदर तक पहुंचा देते हैं। यानी एक, एक किसी क्षेत्र में इस कोर सैंपलर को बोरवेल करते हैं, बोर करते हैं और परिणाम में यहाँ का इतना भाग, ये इतना मटेरियल निकाल लेते हैं बाहर, ये, और फिर इसका अध्ययन करते हैं। ठीक है, तो आप कभी एग्जाम में पूछ सकता है कोर सैंपलर के बारे में, तो ये ध्यान में रखिएगा कि कोर सैंपलर महासागरों में जो निक्षेप है, जो उसका डिपोजिशन है, उसका अध्ययन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, ये चीज़ एग्जाम में इस यंत्र के बारे में पूछ सकता है, शॉर्ट में लिखने के लिए आ सकता है।
इसी सैंपलर से जो पदार्थ निकाला गया कोर सैंपलर से, इससे हमें दो चीज़ें पता चलती हैं। पहली बात तो पता चल रही है कि वो पदार्थ कौन सा है, वो पदार्थ कौन सा है, परत दर परत हम उसका अध्ययन करते हैं। दूसरी बात कि उसका रासायनिक संगठन क्या है, रासायनिक रूप से वो किन किन पदार्थों से या रसायनों से मिलकर के बना है, उसका भी अध्ययन हम करते हैं। महासागरीय निक्षेप का अध्ययन कब से प्रारंभ हुआ, बात ये भी आती है। डिपोजिशन तो इसका आदिकाल से शुरू हो गया था, जब पृथ्वी की, जब महासागरों की उत्पत्ति हुई थी तब से हम इसका अध्ययन, इसके बारे में जानते हैं कि तब से ये जमाव हो रहा है लगातार। लेकिन ये जमाव अब तक हुआ है तो इसका अध्ययन हम कब से प्रारंभ करते हैं, तो जब वैज्ञानिक इसके बारे में शोध करना उस समय प्रारंभ किए जब उनके पास तकनीकी आई और उनके अंदर इच्छा शक्ति जागी कि नहीं अब महासागरों में देखा जाए क्या है, तो इसके लिए एक चैलेंजर अभियान चलाया गया था 1970 के दशक में। ठीक है, एक चैलेंजर अभियान जो मॉर्फोलॉजी में आपको कई जगहों पर मिलता है। इस अभियान का जो अर्थ था, 1970 के दशक में चलाया गया था अभियान। इस अभियान का मेन उद्देश्य था कि महासागरों को हम जानें, महासागर का एक सर्वे करने के लिए इस अभियान को चलाया गया था। और इसी अभियान के बाद से ही फिर महासागरों के निक्षेप के बारे में भी पढ़ना शुरू किए, उसका अध्ययन शुरू हुआ कि क्या है, कैसे है, कहाँ से आया है, कितनी उम्र है इनकी, इनका रासायनिक संगठन क्या है, ये मानव जीवन में कितने उपयोगी हैं। तो इसका अध्ययन हम इसी अभियान के तहत शुरू किए 1970 के दशक में। तभी से जो रिपोर्टें प्रकाशित होने लगी इसके तहत, उन्हीं अध्ययनों से पता चला कि इनकी मोटाई 500 मीटर के आसपास है, जो कोर सैंपलर का इस्तेमाल करके हम निकाल पाए हैं। ठीक है, अब बात आती है कि जब अभियान के तहत वैज्ञानिकों को निक्षेप का ये रूप मिला, 500 मीटर की मोटाई का एक परत जो कि निक्षेपित हुआ है महासागरों में, तो फिर सवाल उठता है कि आखिर इतना अवसाद आया कहाँ से, तो उसके स्रोत क्या हैं। तो देखते हैं इनके स्रोत की अगर बात की जाए तो पहले तो प्राकृतिक स्रोत होगा, प्राकृतिक और मानवकृत दोनों स्रोत होंगे इनके। देख लेते हैं कि प्राकृतिक स्रोत में क्या-क्या शामिल होता है, ऐसी कौन सी प्राकृतिक घटनाएं हैं जिनसे अवसाद जो है वो महासागरों के तली में जमा होता है। देखिए, वायुमंडल में भी कोई घटना अगर हो रही है, इनफैक्ट कोई धूल है, आप धूल का एक हिस्सा मान लीजिए कि जैसे किसी फैक्ट्री से धुआं निकलता है या कालिख निकलती है या सड़कों की उड़ती हुई धूल है या मरुस्थल क्षेत्र की धूल है, धूल भरी आंधियाँ हैं, इनका जो निक्षेप होगा अंतिम रूप से कहाँ पे होगा, महासागरों के नितल में ही होगा। वो एक साइकिल चलता रहेगा कि स्थल का भी निक्षेप वहाँ पहुँचेगा और जल का तो निक्षेप अपना है ही, जैसे जल में कोरल है, मैंने पढ़ाया था आपको कोरल। ये जब मर जाते हैं तो इनकी जो कठोर पदार्थ के रूप में इनकी कैल्शियम की जो खोल बचती है महासागरों में, वो खोल निक्षेप के रूप में महासागर के तली में ही पड़ी रह जाती है। वो भी एक निक्षेप है, वो महासागरीय निक्षेप है। स्थल भाग से नदियाँ बहुत सारा निक्षेप लेकर के महासागरों में पहुँचती हैं, कूड़ा करकट कचरा, तो इन सब को भी महासागर क्या करते हैं, अपने अंदर ले जा कर के नीचे तली में ले जा कर के इसको जमा करते रहते हैं। तो स्रोत दो होगा, एक तो जो मानव ने पैदा किया वो स्रोत तो पहुंच ही रहा है, उसके द्वारा जो वेस्ट मटेरियल है या प्रदूषणकारी है या किसी भी तरीके से नुकसानदायक है वो महासागरों में पहुंच रहा है। लेकिन प्राकृतिक रूप से भी कुछ ऐसे पदार्थ हैं जो महासागरों में महासागरीय निक्षेप के रूप में या oceanic deposit के स्रोत के रूप में कार्य कर रहे हैं। जैसे नदियों द्वारा लाया गया अवसाद, पहला तो यही होगा। अब प्राकृतिक है, नदियों द्वारा लाया गया अवसाद है। अब ये नदियां कैसे लेकर आती हैं अवसाद को? अब नदियां अपने साथ तट की जो शैल चट्टानें हैं उनको घुला के बहुत सारे खनिज पदार्थ अपने साथ अपने जल में मिला करके लेकर कहाँ जाती हैं, महासागरों के तट पे, और वहाँ ये महासागरों में अपने जल को प्रवाहित करती हैं और परिणाम होता है कि उस जल उस जल में पूरा उनके मुहाने पर मिट्टी का एक ढेर ठीक ठाक मात्रा में सिल्ट है, क्ले है, इन सब का क्या होता है, जमाव होता है। पर्वतीय क्षेत्र से कोई नदी आ रही है तो वो अपने साथ बोल्डर लेकर आती है छोटे छोटे, और सैंड यानी बालू लेकर के आती हैं, चीका लेकर आती हैं। इन सबको क्या करती हैं, महासागरों के मग्न तट या मग्न ढाल वाले क्षेत्र में जहाँ तक इनका पानी पहुँच रहा है महासागर के अंदर, वहाँ ला करके इनको जमा करती रहती हैं और वहीं पे इकट्ठा होता है। विभिन्न गतियाँ महासागरों में पाई जाती हैं, उन गतियों के माध्यम से वो सारा जो नदियों का अवसाद रहा है उनको ये महासागरों में बीच में लेकर पहुंच जाते हैं और धीरे-धीरे नीचे तली में ये जमा होने लगते हैं। ये प्रक्रिया वैसे ही होती है जैसे आप पानी ले लें थोड़ा सा और उसमें कुछ मिक्सचर मिक्स कर दें, जैसे धूल मिला दें या कोई और चीज़ मिला दें, तो वो धीरे-धीरे जैसे एक समय के साथ में धीरे-धीरे सब नितल में पानी के इकट्ठा हो जाएगा, एक परत के रूप में जम जाएगा। वही महासागर का अवसाद होता है। ठीक है। दूसरा प्राकृतिक स्रोत है समुद्री लहरों द्वारा।
समुद्री लहरों द्वारा जो तटीय क्षेत्र का अपरदन होता है या जिसे समुद्री अपरदन कहते हैं। अब देखिए, समुद्र की जो लहरें हैं, महासागरों में लहरें जो चलती हैं वो लहरें तट से टकराती हैं आके, और जब ये तट से टकराएंगी तो क्या करेंगे भाई, तट को काटेंगी, उसकी चट्टान को काटेंगी, काट करके उसको अपने अंदर महासागरों में अंदर की ओर लेकर जाएंगी। और उन चट्टानों में क्या होगा, बोल्डर होंगे, सिल्ट होगा, क्ले होगा, ये सब यानी बालू के कण होंगे, चीका वगैरह होगा, मिट्टी का कण होगा, ये सब क्या करेंगे, लेकर वो लहरें तट को काट काट के काट काट के महासागरों के अंदर जमा करेंगे। तो एक स्रोत तो ये होगा उन महासागरीय निक्षेप के, जिसमें समुद्री लहरें, अब कई प्रकार की गतियां होती हैं समुद्रों में, जैसे सुनामी है, सुनामी से भी निक्षेप अंदर जमा होंगे, या ज्वार भाटा है। तो महासागरीय गतियों में इन लहर लहर शब्द का आप इस्तेमाल कर सकते हैं कि जो समुद्री लहरें हैं उसके द्वारा समुद्री अपरदन किया जाता है तटीय क्षेत्रों का। अगला चक्रवात है। अब ये चक्रवात क्या करते हैं, जब कभी स्थल भाग से चक्रवात समुद्र की ओर आगे बढ़ते हैं या इनकी तेज हवाएं स्थल भाग से बहुत सारे मटेरियल्स को उड़ा लेती हैं, उनमें सबसे ज़्यादा धूल मिट्टी होता है, बालू होता है, और वो ले जा कर के क्या करती हैं, महासागरीय क्षेत्रों में निक्षेपित कर देती हैं। अब जैसे सहारा मरुस्थल से कोई चक्रवात उठे और पश्चिम दिशा की ओर आगे बढ़े तो वो फिर अटलांटिक महासागर में ले जाकर के उन धूल मिट्टी को छोड़ देंगे। भाई उनको ख़त्म तो होना है चक्रवात को, ऐसा तो है नहीं कि जो मिट्टी वो ऊपर उठाई है, धूल भरी आंधियाँ जो चल रही हैं वो शांत नहीं होंगी। जब वो शांत होंगी तो मिट्टी के कण सब नीचे बैठेंगे, और जब वो नीचे बैठेंगे तो सब महासागरों में धीरे धीरे करके उनके नितल में जा कर के क्या हो जाएंगे, निक्षेपित हो जाएंगे। और इनके द्वारा बहुत भारी मात्रा में धूल भरी आंधियाँ, धूल और मिट्टी, बालू के कण, ये सब पहुँचते हैं महासागरों में, निक्षेपित होते हैं। एक कारण, एक स्रोत होता है ज्वालामुखी उद्गार भी है। ये सब प्राकृतिक स्रोत हैं जो कि महासागरों में निक्षेपित हो रहे हैं। ज्वालामुखी उद्गार से बहुत ज़्यादा मात्रा में ज्वालामुखी राख निकलती है जो कि वायुमंडल में फैली रहती है, और वायुमंडल में जो पवन चलती है, बहुत सारी स्थानीय पवनें हैं और ग्रहीय पवनें भी हैं। उन पवनों के प्रभाव में वो धूल कहाँ पहुँच रहा है, महासागरों के ऊपर पहुँच रहा है, और वहाँ वो धीरे धीरे उसके सतह पे बैठता है और फिर उसके नितल तक पहुँचता है। ये तो धूल हो गया, ज्वालामुखी उद्गार से जो मैग्मा वगैरह निकलता है।
अब जो ज्वालामुखी तटीय क्षेत्रों में विस्फोट हो रही है, जिसका मैग्मा निकल रहा है, या आप प्लेट टेक्टोनिक थियरी में आप पढ़ेंगे कि जो प्लेटों का विनाशात्मक किनारा होता है, मार्जिनल किनारा जो लाइन है, वो किनारा मैक्सिमम प्लेटों का किनारा महासागरीय क्षेत्रों में है। जैसे आप प्रशांत महासागर के प्लेट देख लें तो वो चारों तरफ से क्षेपित हो रही है। रिंग ऑफ फायर प्रशांत महासागर में क्रिएट होता है और वहाँ पे एक गोल गोल पूरा ज्वालामुखी का एक रिंग पाई जाती है। तो मैक्सिमम ज्वालामुखी विस्फोट जो महासागरीय क्षेत्रों में हो जा रही हैं, वो जल में ही विस्फोट हुआ, <clears throat> लावा निकला ऊपर और पानी है चूँकि, तो वही ठंडा होने लगा, तो वो भी एक निक्षेप का कार्य करता है। तो ज्वालामुखी उद्गार भी निक्षेप का काम करता है। से वायुमंडल से सी ओ टू है, या ये भी पहुंचता है महासागरों में, ये भी प्राकृतिक स्रोत है वायुमंडलीय सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड। आज भी महासागर कार्बन डाइऑक्साइड का एक बहुत बड़ा स्टोर रूम के रूप में कार्य करता है, स्टोरेज के रूप में कार्य कर रहा है। बहुत भारी मात्रा में कार्बन सिंक का, अगर कभी एग्जाम में ये पूछे कि कार्बन सिंक के तौर पे कौन प्रमुख है और ऑप्शन में आपको महासागर दिया है, तो बिना कुछ सोचे समझे आप महासागर को सही आंसर करेंगे। एनवायरनमेंट में आपको इसके बारे में और भी डेटा वगैरह भी मिलेगा, वो हम इसको डिटेल में पढ़ाएंगे। कार्बन डाइऑक्साइड का स्टोरेज वहाँ पे कैसे होता है। वायुमंडल में जो कार्बन डाइऑक्साइड है, इसका जितना स्थल भाग पे इसका सिंक है, इससे कहीं गुना कई गुना ज़्यादा महासागर इसका अवशोषण करते हैं और वो अपने तली में ले जा कर के इनको किसी पदार्थ के रूप में कन्वर्ट करके रखते हैं। ठीक है, समुद्री पौधे भी हैं, ये प्राकृतिक स्रोत हैं ये सब समुद्री पौधे। समुद्री पौधों में जैसे मैंने आपको बहुत सारे शैवाल के बारे में आप पढ़े हैं, ये सब शैवाल की एक निश्चित उम्र होती है, जब ये पौधे ख़त्म होते हैं या जीव जो हैं वहाँ सब, जैसे प्रवाल है, पौधे जीव, तो इनके मरने के बाद में इनका जो निक्षेप बचता है, जो अवसाद बचता है मरने के बाद, वो महासागरों के नितल में धीरे-धीरे इकट्ठा होने लगता है। बहुत सारे शैवाल हैं, सीप, मोती या फिर कोरल रीफ है, ये सब जीव जंतु हैं, मछलियाँ हैं या अन्य जीव जंतु हैं जिनके मरने के बाद उनका जो निक्षेप रहता है वो महासागर के नितल में जमा होने लगता है। अम्ल वर्षा आप खूब सुने हैं, हम्म?
अम्ल वर्षा में अब उसी वर्षा के माध्यम से मैंने अभी बताया ना कि कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड जैसी गैसों को ये लेकर के महासागरों तक जाते हैं। तो जब अम्ल वर्षा होता है तो अम्ल वर्षा के माध्यम से ये गैसेज घुल करके जल में महासागर नदियों के माध्यम से महासागरों तक पहुंचती हैं। महासागरीय निक्षेप में एक निक्षेप होता है आइसबर्ग, ठीक है। तो आइसबर्ग और ग्लेशियर से जो निक्षेप होते हैं, जैसे मान लीजिए कि कोई ग्लेशियर का टुकड़ा, ग्लेशियर, ये स्रोत की बात हो रही है, ये अपने आप में क्या है, ये स्रोत है, ना कि ये अवसाद है। आप ध्यान रखिएगा, नहीं तो आप ये कहें कि बर्फ भी एक अवसाद है या निक्षेप है, तो ऐसा नहीं है, वो स्रोत हैं किसी निक्षेप को जन्म देने के लिए। तो जब कहीं पर्वतों से कोई आइसबर्ग टूटता है या ग्लेशियर्स टूटते हैं तो उनकी एक बहुत बड़ी, बहुत बड़ा भाग जब आगे बढ़ता है नीचे की ओर, तो अपने साथ साथ पर्वतों से घर्षण के कारण बहुत भारी मात्रा में अवसादों को निक्षेपित करना शुरू करता है। वहाँ से अवसाद को काट करके और महासागरीय क्षेत्रों में प्रवाहित कर देता है। जैसे उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव है, उच्च अक्षांशों से जब बर्फ टूटता है महासागरों में पहुंचता है तो वो अपने साथ घर्षण के द्वारा बहुत भारी मात्रा में मिट्टी है या अन्य पदार्थ हैं उनको लेकर के महासागरों में आता है। और महासागरों के नितल में आइसबर्ग जो है, बर्फ जो है वो तो पिघल के पानी बन गया, लेकिन जो उसके घर्षण से आया पदार्थ वो कहाँ गया, वो महासागरों के नितल में पहुंचा। ऐसे उल्कापिंडीय धूल भी है, एक प्राकृतिक स्रोत है उल्कापिंडीय धूल। ये दो तरीके से हो सकता है। एक तो पता लगा कि कोई उल्का पिंड ही आके महासागर में गिर गया, लेकिन जब वो महासागर में गिरा तो इससे पहले जब पृथ्वी के वायुमंडल से होके वो आ रहा था, इस समय घर्षण के कारण, वायुमंडलीय घर्षण के कारण उसका मैक्सिमम भाग जल के राख हो चुका था। तो जो जल के राख हो गया और पृथ्वी के वायुमंडल में है, उसका उसका नेचर क्या है, वो पृथ्वी के वायुमंडल में घूमते घूमते धीरे से नीचे की ओर ही बैठना चाहेगा। और जब वो पृथ्वी पर नीचे सतह तक अगर वो धूल आ गई है तो अब वो किसी भी माध्यम से महासागरों में पहुंच जाएगी, जैसे वर्षा के द्वारा पहुंच जाएगी। वर्षा जल के साथ घुल करके वो नदियों के माध्यम से महासागरों में पहुंच गई, या फिर वो सीधा महासागरों में की सतह पर ही बैठ ही रही है। जैसे महासागर सत्तर प्रतिशत भाग को आपके पृथ्वी का कवर करते हैं, तो फिर जब कोई भी धूल कण होगा तो ज़्यादा चांसेज है कि वो महासागरीय क्षेत्र में ही नीचे की तरफ बैठ रहा हो।
तो ये तो महासागरों का जो निक्षेप है उसके प्राकृतिक स्रोत हैं ये सब। इन सब के माध्यम से महासागरों में निक्षेप जमा हो रहा है। इन पॉइंट्स को नोट कर लीजिए, एग्जाम में स्टेटमेंट के रूप में ये सब दिया जा सकता है, जिसमें कुछ स्टेटमेंट ऐसे लग रहे हैं जो कि अपने देखने से पहली नज़र में सही नहीं लगेंगे, जैसे अम्ल वर्षा है, ज्वालामुखी उद्गार है या चक्रवात है। ये सारे स्रोत आपको एग्जाम में दे करके कंफ्यूज किया जा सकता है कि भाई बताइए क्या ये सही है, तो वहाँ आप गलती ना करें। तो ये तो था महासागरीय निक्षेप में का जो प्रकार है उसके प्राकृतिक प्रकार, ये प्राकृतिक रूप से यहाँ से महासागर का निक्षेप जमा होता है, ठीक है। लेकिन कुछ मानवीय कारक भी हैं जिनकी वजह से महासागरों में निक्षेप इकट्ठा हो रहा है, तो उन कारकों को भी देख लेते हैं, क्योंकि जब भी आपके एग्जाम में आएगा तो महासागरों में निक्षेप से अगर लिखने के लिए आया तो दोनों बातें पूछेगा कि उसके स्रोत के बारे में अगर पूछ लिया कि महासागरीय निक्षेप के स्रोत पे चर्चा कीजिए, तो आप दोनों पहलुओं को लिखेंगे। तो मानवीय कारक देख लेते हैं कौन-कौन से हैं। हम्म, तो मानवीय कारक में सबसे पहली बात जो है औद्योगिक कचरा, ठीक है। जो औद्योगिक मलबा होता है ये महासागरीय निक्षेप के रूप में महासागरों के तले में जमा होता है। जैसे हम्म, अब देखें जितने भी बड़े-बड़े उद्योग हैं वो सब जो जल स्रोत हैं, चाहे वो नदी हो, झील हो या फिर समुद्र का किनारा हो, वहीं पे लगाए जाते हैं, ताकि उनका जो वेस्ट मटेरियल है और जो जल की रिक्वायरमेंट है, इन दोनों का, इन दोनों ज़रूरतों को वहाँ पे पूरा किया जा सकता है। तो इन संयंत्रों से जो वेस्ट मटेरियल निकलता है वो सीधा नदियों में जाता है, और नदियाँ उनको अपने पास तो रखेंगे नहीं, वो ले करके सीधा कहाँ जाएंगे? महासागरों के पास, और महासागर उस मलबे को अपने अंदर जमा करना शुरू कर देते हैं। तो जो शहरों के किनारे पे जो उद्योगों का विकास हुआ है, अब बड़े-बड़े जो उद्योग नगर हैं, आप देखेंगे कि समुद्र तट पे या फिर किसी न किसी नदी के किनारे बसे हैं। जैसे कलकत्ता हो गया, चेन्नई हो गया, ऐसे बेंगलुरु हो गया, ये सब इंडस्ट्रियल एरिया है। यहाँ का जो इन इंडस्ट्रीज़ के जो कचरे होते हैं संयंत्रों के, ये सब महासागरों में नदियों के माध्यम से पहुंचते हैं और वहाँ पे ये क्या करते हैं, निक्षेप के रूप में जमा होते हैं। ऐसे शहरी मलबा है, जितने भी बड़े-बड़े शहर हैं वो सब भी किसी न किसी नदी का सहारा लेके विकसित हुए हैं। वो इसलिए ताकि जो शहरों का मलबा है, नदियों में जो नाले हैं, वेस्ट मटेरियल्स है, उनका निस्तारण बेहतर तरीके से हो पाए, इसलिए क्या करते हैं, नदियों के किनारे या समुद्र के किनारे बड़े-बड़े शहर विकसित होते हैं। और शहरी मलबे में अब नगर निगम के सभी कचरों को ले सकते हैं, सारे कचरे उठाए नहीं जा सकते हैं। जब बारिश होती है तो आप नालियों में देखते हैं क्या हालत होती है, या सीवेज पाइपलाइन वगैरह है, टैंक हैं, ये सब डायरेक्टली कहाँ जा रहे हैं, किसी नदी से हो करके महासागरों में पहुँच रहे हैं ये सब वेस्ट मटेरियल, और महासागर उनको अपने अंदर समा ले रहे हैं। वहाँ पे ये निक्षेप के रूप में एक जगह स्टोर होते रहते हैं, जमा होते रहते हैं। ऐसे कृषिगत अवशेष हैं, ये सब पर्यावरण में खूब अच्छे से आप पढ़ते हैं। कृषिगत अवशेष, कृषिगत अवशेष में क्या होता है कि जैसे खेतों में फसलों की कटाई के बाद उनके डंठल्स छोड़ दिए जाते हैं, या भूसा है, अब तो ऐसी मशीनरी है कि खेत में भूसा सीधा गेहूं कटेगा, भूसा बनेगा और गेहूं, तो गेहूं भूसा वहीं खेत में उड़ जाता है। अब वो वायुमंडल में तेज़ हवा चल रही है, हवा के साथ भूसा पूरे क्षेत्र में फैल रहा है, वर्षा हो रही है, वर्षा का जल बह करके नदी में पहुंच रहा है, नदी से बह करके सागर में पहुंच रहा है वो जल। तो जो डंठल है, भूसा है या अन्य जो लीफ वगैरह, पत्ती वगैरह, वो सब कहाँ पहुंच रही हैं, किसी माध्यम से, नदियों के माध्यम से, वर्षा जल के माध्यम से महासागरों में पहुंच रही हैं। वहाँ जाकर के एक समय के बाद ये डिकम्पोज तो हो जाते हैं, लेकिन उस कृषि में बहुत सारे केमिकल्स, कीटनाशक का भी इस्तेमाल किया गया है, वो जाकर के वहाँ के जनजीवन को नुकसान पहुँचाना शुरू कर देते हैं। तो कृषिगत अवशेष में निक्षेप तो कम जमा होते हैं, निक्षेप तो कम जमा होते हैं, लेकिन सागर में या जल में प्रदूषण भारी मात्रा में ये करते हैं। ठीक है, प्रदूषण बहुत भारी मात्रा में करते हैं। ऐसे जो जलयान होते हैं, तैरने वाले जलयान यानी फ्लोटिंग जो जलयान होते हैं, फ्लोट करते हैं, इनकी समस्या क्या है कि जो जलयान अंदर ही, मान लीजिए कोई जलयान अंदर क्राफ्ट हो गया, टूट गया या किसी भी तरीके के एक्सीडेंट से वो वहीं पे बिखर गया, तो क्या उसके मलबे को निकाला जा सकता है? पॉसिबल तो नहीं होता है, क्योंकि जो महासागरों की गहराई में चला गया उसको निकाल पाना आसान नहीं होगा, और निकाला भी गया तो कितना निकाला गया है।
वो मलबा भी महासागरीय निक्षेप के रूप में जाकर के अंदर जमा होता रहता है, जो कि कहीं ना कहीं महासागर के स्वास्थ्य के लिए और फिर वहाँ का जो जनजीवन है, जो मैरीन डाइवर्सिटीज़ हैं, उसके लिए बहुत नुकसानदायक होता है। ये ये मानवीय स्रोत है। ऐसे स्पेस पॉल्यूटेंट है, स्पेस में कोई जो अंतरिक्ष प्रदूषण है, इसमें भी, इसका भी प्रदूषण महासागरों में धीरे-धीरे पहुंच ही रहा है, क्योंकि पता लगा कि कोई सैटेलाइट हम लॉन्च किए और कुछ ही दूर जा करके क्या हुई, वो क्रैश हो गई। अब वो सैटेलाइट हम लॉन्च ही ऐसी जगह से करते हैं कि जब वो अगर ख़राब भी हो जाए ऊंचाई पर जाने के बाद में, तो वो स्थल पे नहीं बल्कि महासागर में गिरे। इसीलिए महाद्वीप के या स्थल के जो पूर्वी हिस्सा है वहाँ से हम सैटेलाइट को लॉन्च करते हैं, क्योंकि हर महाद्वीप के पूर्व में सागर की बड़ी जलराशि है। तो वो जब क्रैश होता है या ख़राब होता है या किसी भी कारण से अब इतनी बड़ी-बड़ी सैटेलाइट्स या रॉकेट्स महासागरों में गिर जा रही हैं और उनको निकालने का कोई साधन नहीं है हमारे पास, तो वो भी महासागरीय निक्षेप के रूप में इकट्ठा हो रही हैं। ऐसे आप एक चीज़ बहुत आप अच्छे से जानते हैं और आपने नोटिस भी किया होगा, मुझे तो, मैंने तो कई लोगों को चर्चा करते हुए भी सुना इस पे, कि जो धार्मिक स्थल होते हैं उन धार्मिक स्थलों पे लोग आस्था के नाम पे कि नहीं मैं पूजा पाठ करूंगा, फूल चढ़ाऊंगा और बहुत सारी चीज़ें ले जा कर के लोग क्या करते हैं, नदियों में प्रवाहित कर देते हैं। जैसे मैंने संगम मेले के समय आप सोचिए कि ये गंगा नदी कितनी भारी मात्रा में फूल पत्ती लेकर के महासागर में पहुंच रही होगी बंगाल की खाड़ी में। हर हाथ में इतना फूल होता है और वो फूल सीधा प्रवाहित कर दिया जाता है। तट पे कर्मचारी लगे हैं उसको छानने के लिए, लेकिन कितना कर पाते हैं वो, है नहीं? तो ये सब भी कहाँ जा रहा है, महासागरों में जाके सड़ रहा है, पानी में जाकर के ये फूल पत्ती, और वहाँ पे महासागरीय या फिर नदी के जल को संक्रमित कर रहा है। तो ये जो पर्यटन है, इस पर्यटन के कारण जो धार्मिक स्थलों पे भी इसका प्रदूषण या फिर निक्षेप जमा होते हैं और ठीक-ठाक मात्रा में होते हैं। तो ये कुछ मानवीय और प्राकृतिक कारक हैं। इस पॉइंट को भी आप लिख लीजिए, स्पेस पॉल्यूटेंट या धार्मिक पर्यटन, ये स्रोत हैं जो मानवीय स्रोत हैं और महासागरों में निक्षेप को, निक्षेप को जमा करने के लिए उत्तरदायी हैं कहीं ना कहीं। ठीक है, इनको आप पॉइंट कर लिख लीजिए। तो ये था महासागरीय निक्षेप क्या है और उसमें उसके जो स्रोत हैं उनके बारे में हमने देखा।
आज की इस क्लास में हम यहीं तक पढ़ेंगे। अगली क्लास में हम इसके प्रकार देखेंगे कि जो महासागर में निक्षेप पाए जाते हैं उनका एक वर्गीकरण भी है कि वो कितने प्रकार के हैं, कौन-कौन से होते हैं। ठीक है, तो इस पे हम चर्चा अगली क्लास में करेंगे।